मार्केट में लेने के लिए निकले हो एक ब्लैक कलर की sub four metre compact SUV, but आप लोग तो बोलोगे ऑप्शंस बहुत सारे हैं यार, Kia Sonet, Hyundai Venue, Mahindra XUV three double O, but no, उन सब में आपको 1200 सीसी का petrol engine देखने को मिल जाएगा। आप बोलोगे भाई टाटा नेक्सॉन भी है, बट टाटा नेक्सॉन में इस बारी ब्लैक कलर आया ही नहीं है। और आजकल बहुत लोग चाहते हैं कि उनके पास एक ब्लैक कलर की गाड़ी हो, तो मैं आज आपके सामने ले आया हूँ the all new Maruti Suzuki Vitara Brezza का black colour ZXi model, जो कि टॉप से एक नीचे वाला मॉडल रहता है। हाँ जी, the most value for money product. Welcome back to Auto Addicts YouTube channel guys. जल्दी से स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को। यहाँ पे आपको कुछ इस तरह की स्मार्ट की देखने को मिल जाती है, क्योंकि इसके अंदर आपको पुश बटन स्टार्ट और कीलेस एंट्री का ऑप्शन मिलेगा। चाबी देख सकते हो, वही ब्लू यहाँ पे आपको एलिमेंट मिलेगा, लॉक अनलॉक का बटन, कुछ ऐसा चेंज नहीं हुआ है इस चाबी के अंदर। बात करते हैं गाड़ी के हेडलैम्प सेटअप की, तो यहाँ पे आपको full LED dual projector headlamp setup मिलेगा। यहाँ पे मिलती हैं डीआरएल्स और इंडिकेटर्स आप देख सकते हो एलईडी में ही देखने को मिल जाएंगे। अच्छा खासा सोफिस्टिकेटेड सा लुक है गाड़ी को प्रोवाइड करके दे देते हैं। और एक तो यार लुक एंजॉय करो, ग्लॉसी ब्लैक ही है अलॉयज और ब्लैक ही है कलर, तो अच्छा खासा ना एक माफिया स्पेक सा लगता है गाड़ी का। यहाँ पे आपको सुजुकी का लोगो देखने को मिल जाएगा। यहाँ पे अब आपको दो क्रोम स्ट्रिप्स मिलेंगी और यहाँ पे थोड़ा सा ग्लॉसी के अंदर ही ट्रीटमेंट मिलेगा, हालांकि ये प्लास्टिक में ही रहने वाला है। यहाँ पे आपको कोई फ्रंट कैमरा नहीं मिलेगा क्योंकि टॉप से एक नीचे वाला मॉडल है। 360 कैमरा आपको सिर्फ टॉप मॉडल में ही मिलेगा। यहाँ पे देख सकते हो तो आपको मिलती है एक सिल्वर कलर की स्किड प्लेट, यहाँ पे आपकी लाइसेंस प्लेट की लोकेशन। अब यार टॉप से एक नीचे वाले मॉडल में भी यहाँ पे फॉग लैंप्स नहीं मिल रहे, फॉग लैंप्स आपको top model ZXi plus में मिलेंगे, बट ठीक है आप एक्सेसरी में लगवा सकते हो डीलरशिप एंड से ही। यार सॉरी थोड़ी सी ना गाड़ी गंदी हुई पड़ी है, आप यहाँ देख सकते हो। यहाँ पे देख सकते हो जो इंडिकेटर्स आपको वो ORVMs पे ही मिलेंगे। ORVMs आपको इलेक्ट्रॉनिकली एडजस्टेबल और फोल्डेबल मिलते हैं। यहाँ पे मिलती है आपको रूफ रेल जो कि सिल्वर फिनिश में आने वाली है और अच्छा खासा कंट्रास्ट सा ऐड कर देती है। अब जो इसकी यहाँ पे बॉडी क्लाडिंग है ना, अब जैसे कोई भी व्हाइट कलर की अगर आप Brezza देखते हो ना, फॉर एग्जांपल मैं आपको भी दिखाता हूँ, यहाँ पे जो इसकी ब्लैक कलर की क्लाडिंग है ना वो बहुत ज्यादा ऑड सी लगती है व्हाइट कलर को, इतनी इतनी चौड़ी चौड़ी। बट अगर आप यही चीज ब्लैक कलर में देखते हो ना तो उतनी नोटिस नहीं होती। अच्छा एसयूवी कैरेक्टर गाड़ी को ये प्रोवाइड करके दे देती है। अगर मैं टायर साइज की बात करता हूँ तो it happens to be two one five sixty R sixteen inches और यहाँ पे आप देख सकते हो सारा ग्लॉस ब्लैक में। अगर इससे ऊपर वाले मॉडल देते हो तो वहां पे आपको डायमंड कट फिनिशिंग मिलेगी, जैसा कि आपको इस वाले मॉडल में देखने को मिल जाती है। बट पर्सनली मेरे को ये वाला थोड़ा सा ना ज्यादा अच्छा सा लग रहा है। आगे मिलती हैं आपको डिस्क ब्रेक्स और पीछे मिलती हैं आपको ड्रम ब्रेक्स। यहाँ पे आपको फ्यूल टैंक कैपेसिटी मिलती है 48 लीटर्स की। बात करते हैं गाड़ी के इंजन स्पेसिफिकेशंस के बारे में, तो यहाँ पे आपको सेगमेंट का सबसे स्मूथेस्ट के सीरीज 1.5 लीटर का स्मार्ट HYBRID वाला petrol engine देखने को मिल जाता है सेगमेंट में। और किसी गाड़ी में ज्यादा petrol engine मिलता नहीं है 1.5 लीटर का। और यहाँ पे ये प्रोड्यूस करता है 101 bhp और 136 Nm का टॉर्क। यहाँ पे देख सकते हो आपको इंजन इंसुलेशन मिल जाती है और यहाँ पे देख सकते हो आपको कुछ इस तरह से मिलता है प्रॉपर इसका इंजन बे। यार हुड का वेट भी हैवी हो चुका है पहले वाली Brezza से। एवरेज की अगर मैं बात करता हूँ तो मैनुअल के अंदर ये क्लेम एवरेज निकाल के देती है 19.6 की। बट मेरे कई फ्रेंड्स के पास ये वाला पर्टिकुलर मॉडल है और उनसे मैंने रिव्यूज लिया तो उन्होंने बताया कि वो ऑन द हाईवे 17 टू 18 की एवरेज आराम से निकाल देते हैं। Talking about the side profile, यहाँ पे आपको अच्छा खासा स्टांस देखने को मिलेगा। अगर मैं इसको कंपेयर भी करता हूँ ना किया सोनेट से या फिर Hyundai Venue से, ये थोड़ी सी फुल ब्लोन एसयूवी लगती है। हालांकि आप मुझे कमेंट करके बताओ कि अगर नई वाली टाटा नेक्सॉन से हम ये वाली Brezza के लुक्स को, स्टांस को कंपेयर करें तो आप कौन सी प्रेफर करोगे, कमेंट सेक्शन में जरूर बता देना। बाकी तो यहाँ पे आपको 200 mm की ग्राउंड क्लियरेंस देखने को मिल जाएगी। अगर रेयर प्रोफाइल की मैं बात करता हूँ, right from the base model आपको फुल एलईडी सेटअप मिलेगा। हालांकि जिसके इंडिकेटर्स और उसकी ब्रेक लाइट है ये आपको हैलोजन ही मिलेगी, बट ये जो स्ट्रिप है ना ये आपको एलईडी ही मिलेगी और ये black colour में कितनी ज्यादा अच्छी लग रही है। Brezza की आपको यहाँ पे बैजिंग मिलेगी, सुजुकी का logo, rear wiper, rear defogger, high mount stop lamp और एक शार्क फिन एंटीना। यहाँ पे आपको देख सकते हो वॉशर मिलता है वाइपर के लिए। और यहाँ पे आपको कोई भी मॉडल वगैरह की बैजिंग नहीं मिलेगी, ZXi या ZXi plus की। चार पार्किंग सेंसर्स आपको पीछे मिल जाएंगे। अभी जो स्किड प्लेट है ये सिल्वर कलर की रहने वाली है। यहाँ पे मिलते हैं आपको दो रिफ्लेक्टर्स। अगर मैं बूट स्पेस की बात करता हूँ तो यहाँ पे आपको इलेक्ट्रोमैग्नेटिक टेलगेट ओपनिंग मिलेगी। 328 लीटर्स का अच्छा खासा प्रैक्टिकल स्टोरेज के साथ आने वाला बूट स्पेस मिल जाएगा। अगर मैं इसके स्पेयर टायर की बात करता हूँ तो it happens to be a full size two one five sixty R sixteen, मतलब कोई कॉस्ट कटिंग नहीं की गई है। स्टोरेज स्पेस देखने को मिल जाएगा दोनों की साइड पे। यहाँ पे आपको मिलता है एक बूट लैम्प जो कि बहुत ज्यादा नेसेसरी फीचर रहता है रात के टाइम पे। यहाँ पे मिलता है एक हुक, यहाँ पे मिलती है एक पार्सल शेल्फ। यहाँ पे 60-40 का स्प्लिट फंक्शन भी आपको देखने को मिल जाएगा। हालांकि जो बीच वाला पैसेंजर है उसको एक हेडरेस्ट नहीं मिलती है, सिर्फ दो ही यहाँ पे आपको इंडिविजुअल हेडरेस्ट देखने को मिल जाती है। बाकी तो यहाँ पे मिलता है इस गाड़ी का रिवर्स पार्किंग कैमरा, जिसकी क्वालिटी हम अंदर जाके ही देखेंगे। वैसे तो यार वेट वगैरह अच्छा खासा ऐड हो चुका है अब वाली Brezza के अंदर, तो safety wise it's gonna be a better product. हालांकि इसका कोई भी ग्लोबल एनकैप क्रैश टेस्ट नहीं हुआ, बट जो पुरानी वाली Brezza थी उसने 4 स्टार्स स्कोर किए थे, तो हम होप कर सकते हैं कि उस वाली Brezza से इस वाली Brezza में एक बेटर सेफ्टी रेटिंग देखने को मिले। जल्दी से चेक करते हैं इंटीरियर। तो यहाँ पे देख सकते हो आपको रिक्वेस्ट सेंसर मिलता है आपकी पैसिव एंट्री के लिए। Let's step inside the cabin. यहाँ पे हमें किस तरह के फीचर्स मिलेंगे वो भी देखते हैं। एक बार मैं इग्निशन को ऑन कर लेता हूँ और सीट को कर लेता हूँ अपने हिसाब से adjust.
Fuel level is low. Please fill the tank immediately.
Okay, तो कुछ इस तरह का लुक आता है प्रॉपर इंटीरियर्स का। यहाँ पे एक मिनट के लिए इसको मैं रिमूव करने वाला हूँ, प्लीज बाद में दोबारा लगा दूंगा। स्टीयरिंग व्हील की अगर बात करते हैं तो यहाँ पे आपको क्रूज कंट्रोल्स मिलेंगे, मीडिया टेलीफोनिक कंट्रोल्स मिलेंगे, बस लेदर रैप यहाँ पे आपको देखने को नहीं मिलने वाली। यहाँ पे देख सकते हो आप इसको आफ्टर मार्केट तो यार रैप वगैरह करवा सकते हो, कुछ भी करवा सकते हो, बट ठीक है, it's not gonna be a major issue. यहाँ पे आपको मिलते हैं वाइपर्स के कंट्रोल्स और यहाँ पे आपको मिलते हैं हेडलैम्प्स। ऑटोमेटिक हेडलैम्प्स इस वाले वेरिएंट में अवेलेबल नहीं है। अगर प्रॉपर डैशबोर्ड लेआउट की मैं बात करूँ तो 3 शेड्स मिलने वाले हैं। यहाँ पे मिलेगा आपको ब्लैक, सैटिन, ब्राउन प्लास्टिक में टेक्सचर्ड फिगर, अगेन सैटिन और अगेन ब्लैक। मतलब कि ये जो कॉम्बिनेशन है कॉन्ट्रास्टिंग सा, वो काफी ज्यादा ना अच्छा लगता है देखने में। यहाँ पे आपको एसी वेंट्स मिलने वाले हैं। अब यार यहाँ पे थोड़ी सी अगर एक ग्लॉस फिनिशिंग ऐड कर देते ना इस वाली साइड पे, या थोड़ा मतलब ना Around the AC vent units और अराउंड द एसी कंट्रोल्स, तो थोड़ा सा और सोफिस्टिकेटेड और लग्जूरियस सी फीलिंग उसमें आ सकती थी, जैसे कि इन्होंने टच स्क्रीन के आसपास दिया है। अब यही चीज़ अगर आप लोअर वेरिएंट जैसे इसका वी एक्स आई वाला मॉडल लेते हो ना, तो उसके अंदर वही मैट ब्लैक सा प्लास्टिक सा मिलता है, तो उतना ज़्यादा ना अच्छा नहीं लगता देखने में। सेवन इंचज़ का आपको यहाँ पे यूनिट मिलेगा, बट जो टॉप मॉडल के अंदर स्मार्ट प्ले प्रो वाला वर्जन आता है इसके इंटरफेस का, वही सेम इंटरफेस देखने को मिल जाएगा। इसकी क्वालिटी भी काफ़ी ज़्यादा अच्छी है, स्लिक टू यूज़ है और इजी टू रीड है। वॉइस कमांड्स का ऑप्शन आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। एंड्रॉइड ऑटो एप्पल का आप कनेक्ट कर सकते हैं। अगर मैं रिवर्स गियर इसके अंदर स्लॉट करता हूँ तो कुछ इस तरह का कैमरा का डिस्प्ले आता है, जहाँ पे यहाँ पे गाड़ी बनी आती है जिसमें सेंसर्स आएंगे और यहाँ पे स्टीयरिंग डायनामिक आपको गाइडलाइंस देखने को नहीं मिलनी। यहाँ पे जो कंट्रोल्स हैं वो स्क्रीन के अंदर ही इंटीग्रेटेड देखने को मिल जाएंगे। यहाँ पे मिलता है fully automatic climatic control system, जिसकी एसी की जो कूलिंग वगैरह वो काफ़ी ज़्यादा अच्छी है। फाइव स्पीड आपको यहाँ पे मैनुअल गियर बॉक्स देखने को मिल जाएगा। ऑटोमेटिक का भी ऑप्शन है। यहाँ पे मिलती है मैनुअल हैंड ब्रेक, थोड़ी सी स्टोरेज एरिया, यहाँ पे अपना सामान वामान रख सकते हो, थोड़ा सा सामान यहाँ रख सकते हो। आर्मरेस्ट मिसिंग है यार, आर्मरेस्ट आपको आफ्टर मार्केट ही लगवानी पड़ेगी। यहाँ पे ट्वेल्व वोल्ट का power accessory socket, USB A socket आपको देखने को मिल जाएगा। यहाँ पे मिलता है हैजार्ड लाइट का स्विच। बात करते हैं इसके इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर की, तो यहाँ पे अच्छा खासा आपको डिस्प्ले मिलने वाला है, फुल्ली डिजिटल आपको एमआईडी मिलने वाली है जो अच्छी खासी इंफॉर्मेशन आपको प्रोवाइड करके देती है। इसको आप यहाँ से ऑपरेट वगैरह कर सकते हैं इसके डिफरेंट डिफरेंट मोड्स के लिए, power torque figures, acceleration is to brake ratio, fuel economy वगैरह, तो सब डेटा आप इसी के अंदर ही स्क्रॉल कर सकते हैं। यहाँ पे मैनुअल एडजस्टमेंट के साथ आपको मिलता है डे एंड नाइट आईआरवीएम। इस मॉडल से ही आनी स्टार्ट हो जाती है आपको एक सनरूफ, जिसका साइज कुछ बहुत ज़्यादा बड़ा नहीं है, पर ठीक है, सेगमेंट में इतने ही साइज वाली सनरूफ्स हैं। जैसे अगर नेक्सॉन ले लो या फिर सोनेट वगैरह लो तो इतने साइज की ही सनरूफ आपको देखने को मिलती है उनके अंदर। यहाँ पे मिलता है एक सन ग्लास होल्डर, यहाँ पे मिलते हैं आपको दो रीडिंग लैंप्स जो कि येलो कलर में आने वाले हैं। यहाँ पे मिलता है सनवाइजर टिकट होल्डर के साथ में, और यहाँ पे जो मिलेगा, यहाँ पे मिलेगा एक लाइट के साथ में। अगर इसको ओपन करके, अच्छा लाइट अलग से चलानी पड़ेगी इसके अंदर, okay so that's a nice thing. बाकी तो यहाँ पे मिलता है आपको traction control on and off का बटन, और यहाँ पे मिलता है एक headlamp leveller. Engine push start button भी आपको यहीं पे देखने को मिल जाएगा। ऑल फोर पावर विंडोज मिलेंगे, जिसके अंदर की जो ड्राइवर साइड वाली है वो ऑटो डाउन और ऑटो अप के साथ आएगी, बाकी सारियों में ऑटो वगैरह वाला फीचर नहीं मिलेगा। यहाँ पे देखोगे तो मिलता है एक ग्लव बॉक्स, ठीक ठाक स्टोरेज मिलती है, कूलिंग फीचर यहाँ पे देखने को नहीं मिलने वाला। इस तरह का व्यू आता है proper while driving. Proper bonnet देखा यार, स्क्वायरिश शेप है, वहां मेरे को एजेस भी दिख रहा है, तो ड्राइवेबिलिटी ना जो नई वाली Brezza उसकी बहुत ही ज़्यादा अच्छी है। अगर मैं सेगमेंट में बाकी गाड़ियों से भी कंपेयर करता हूँ ना, उनके बॉनेट कुछ इतने ज़्यादा अच्छी तरीके से दिखते नहीं है। Brezza का बॉनेट ना प्रॉपर दिखता है, तो जजमेंट्स आपकी काफ़ी ज़्यादा अच्छी रहने वाली हैं। बाकी तो ORVM से आप व्यू देख सकते हो। यहाँ पे आपको मिलता है ट्विटर। चलते हैं एक बार पिछली सीट में और देखते हैं किस तरह का कंफर्ट ऑन ऑफर है। यहाँ पे भी आपको फैब्रिक ब्राउन कलर मिलेगा, पावर विंडो का स्विच, बॉटल होल्डर और थोड़ा सा अपना सामान वामान रखने की जगह, स्पीकर यूनिट देखने को मिलेगा। यहाँ पे अब आपको कोई ट्विटर नहीं मिलेगा, मतलब इसमें चार स्पीकर्स और दो ट्विटर्स ही देखने को मिलने वाले हैं। यहाँ पे मिलता है थोड़ा सा क्रोम, अंदर की तरफ चलते हैं तो अच्छा खासा स्पेस ऑन ऑफर है, तीन जने आप आराम से बिठा सकते हो, बिकॉज यहाँ पे जो हम्प है वो इतना ज़्यादा हाई नहीं है। एक बार मैं गेट को कर लेता हूँ बंद। अब जो सामने वाली सीट है मैंने अपने ड्राइविंग पोस्चर के हिसाब से एडजस्ट कर रखी है। अब ना एक बात बताता हूँ मैं आपको, जो Brezza है ना इसका जो सिटिंग पोस्चर है वो थोड़ा सा अपराइट रहता है, मतलब कि आपको जो ये वाली पीछे वाली सीट्स है ना इसमें कुछ बहुत ज़्यादा अच्छा रिक्लाइन एंगल नहीं मिलता, मतलब आप थोड़ा सा मतलब ऐसे ऐसे मतलब ऊपर ऊपर सा होके बैठते हो, अपराइट पोजिशन में बैठते हो, तो वो एक चीज़ है जो आपको कंसीडर करनी चाहिए। और यहाँ पे देख सकते हो आपको दो एसी वेंट्स मिलेंगे, एक 12 वोल्ट का एक्सेसरी सॉकेट मिलेगा, ऐसा कुछ लुक आता है इसके डैशबोर्ड का। और यहाँ पे देख सकते हो आपको अच्छी खासी स्पेस मिलने वाली है, आपको सीट बेल्ट्स मिलेंगी, आइसोफिक्स माउंट मिलेंगे, सेंटर में आपको एक आर्मरेस्ट मिलने वाली है। अभी यार पन्नी वन्नी चढ़ रखी है तो उतारेंगे नहीं। यहाँ पे आपको हेडरेस्ट नहीं मिलती है। और अगर सनरूफ खोल लें तो देखते हैं कुछ ऐसा व्यू आपको देखने को मिल जाएगा। तो अगर मैं स्पेस वगैरह की बात करूँ तो ठीक है, अच्छी खासी स्पेस ऑन ऑफर है। मैं हेडरूम अगर देखूँ तो I am five eight five nine, तो उसके हिसाब से मेरे पास एडिक्वेट अमाउंट का इसमें हेडरूम मिलता है। लेग रूम की बात करूँ, अच्छा खासा लेग रूम है। Under thigh support could be little better, but अगर मैं सेगमेंट में बाकी गाड़ियों से कंपेयर करूँ इसका under thigh support is still much much better than those. तो कुछ इस तरह से था स्पेस। अभी बाहर चलते हैं और वीडियो करते हैं कंक्लूड। अगर बात करते हैं इस ZXi मॉडल के प्राइस की, तो यहाँ पे आपको मैनुअल वाला मॉडल पड़ेगा ट्वेल्व लाख फिफ्टीन के आसपास पंजाब वाले एरिया में। बाकी आपके जो ऑन रोड प्राइसेस होंगे वो आपकी सिटी के हिसाब से वेरी करते रहेंगे। और इस प्राइस ब्रैकेट के अंदर जितना भी आपको ओवरऑल पैकेज मिलता है ना, काफ़ी ज़्यादा वैल्यू फॉर मनी रह जाता है। एक तो आपको ऊंची खासी गाड़ी मिल जाती है, हालांकि ठीक है जो इसकी किया सोनेट है या वेन्यू है या नेक्सॉन है उसके अंदर आपको इस प्राइस पॉइंट में ज़्यादा प्रीमियमनेस देखने को मिलेगी, बट जो रिलायबिलिटी, जो कंफर्ट और जो राइड क्वालिटी आपको Brezza में मिलेगी ना, और जो एवरेज Brezza में मिलेगी वो आपको उन गाड़ियों में नहीं मिलेगी। चलाने का मज़ा भी मिलेगा बिकॉज एक पावरफुल इंजन है, कंफर्ट अच्छा है और अच्छा खासा स्टांस है। प्लस इसके जो सस्पेंशन है ना वो बाकी गाड़ियों से बहुत ज़्यादा सॉफ्टर साइड पे रखे गए हैं, जिससे अच्छी खासी राइड क्वालिटी आपको देखने को मिल जाएगी। तो आप मुझे कमेंट करके बताओ कि आपको कैसी लगी the all new Brezza 2024 ZXi black colour के अंदर। Thank you for watching this video guys, मैं मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में।